Hello friends, welcome to AD Star classes. आज हम बात करने आ रहे हैं विश्व प्रथम की, यानी मैं आपको इस वीडियो में विश्व में घटित उन सारी प्रथम चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में अधिकतर पूछे जाते हैं। साथ ही मैं आपको अंतरिक्ष से जुड़ी यानी स्पेस से जुड़ी जो भी सबसे पहली चीज़ घटित हुई है उनके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like कीजिए, हमारे चैनल AD Star classes को Subscribe कीजिए और साथ ही आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, जिससे मैक्सिमम टू मैक्सिमम स्टूडेंट को हमारे वीडियो के माध्यम से फ़ायदा मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको विश्व में प्रथम के सेशन में अंतरिक्ष से जुड़ी यानी स्पेस से जुड़ी सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यानी स्पेस से जुड़ी प्रथम चीज़ों को सबसे पहले मैं आपसे शेयर करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं अंतरिक्ष में जाने वाले पहले इंसान की। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला इंसान यूरी गागरिन। कौन? यूरी, मेजर यूरी गागरिन, ये रूस के थे और ये अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे पहले इंसान थे। सर्वप्रथम अंतरिक्ष में उपग्रह भेजने वाला देश रूस ने सबसे पहले अंतरिक्ष में उपग्रह भेजा था। आपको इतना रखना है। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कौन है? वेलेंटीना तेरेस्कोवा। कौन है? वेलेंटीना तेरेस्कोवा, ये अंतरिक्ष में जाने वाली सबसे पहली महिला हैं। अंतरिक्ष में जाने वाला पहला स्पेस डॉग, पहला स्पेस डॉग ये लाइका था। कौन था? लाइका, एक स्पेस डॉग जो कि अंतरिक्ष में जाने वाला सर्वप्रथम था। अंतरिक्ष अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय में राकेश शर्मा का नाम आता है। और भारत का प्रथम चालक रहित विमान लक्ष्य, आपको नाम याद रखना है लक्ष्य, ये भारत का प्रथम चालक रहित विमान था जो कि स्पेस में गया था। साथ ही भारतीय महिला, वो प्रथम भारतीय महिला जो अंतरिक्ष में गई थी, कल्पना चावला, ये सर्वप्रथम भारतीय महिला थी जिन्होंने अंतरिक्ष का दौरा किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा पर आदमी भेजने वाला पहला देश अमेरिका, ऐसा पहला देश था जिसने मून पर सबसे पहले आदमी को भेजा था, यानी इंसान को भेजने वाला सर्वप्रथम देश अमेरिका था। चांद पर कदम रखने वाला पहला इंसान, आप इसके बारे में अधिकतर सुनते होंगे, नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नील आर्मस्ट्रॉन्ग ये यूएसए यानी अमेरिका के थे और ये चांद पर कदम रखने वाले पहले इंसान थे। इसीलिए मैंने आपको रिलेट करके चीज़ें बताया है, जैसे कि यहाँ पे है चंद्रमा पर आदमी भेजने वाला पहला देश अमेरिका है, तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग ये अमेरिका के थे, आपको इतना भी याद रखना है। और ये चांद पर सबसे पहले अपने कदम को रखे थे। चांद पर मानव को पहुंचाने वाला यान अपोलो 11, एक यान था अपोलो 11, इसने चंद्रमा पर सबसे पहलो, सबसे पहले मानव को पहुंचाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा की परिक्रमा करने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन सा था? लूना 10, आपको नाम याद रखना है, लूना 10 ये पहला अंतरिक्ष यान था जिसने चंद्रमा की परिक्रमा की थी। कौन? लूना 10।
चंद्रमा पर उतरने वाला पहला चालक युक्त अंतरिक्ष यान ईगल, आपको नाम याद रखना है, ईगल पहला चालक युक्त अंतरिक्ष यान था जो चंद्रमा पर सब सर्वप्रथम उतरा था। मंगल ग्रह पर चालक रहित अंतरिक्ष यान भेजने वाला पहला देश कौन सा? अमेरिका ऐसा देश था जिसने मंगल ग्रह पर चालक रहित अंतरिक्ष यान भेजा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन? मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन सा था? वाइकिंग वन, आपको नाम याद रखना है, वाइकिंग वन, ये मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान था। आगे बढ़ते हैं। अंतरिक्ष में भेजे जाने वाला प्रथम स्पेस शटल कोलंबिया, कौन? कोलंबिया पहला स्पेस शटल था जिसे अंतरिक्ष में भेजा गया था, आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे कम उम्र का अंतरिक्ष यात्री, नाम आपको याद रखना है। देखिए आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने नाम आपको रेड कलर में मेंशन किया है। नाम आप इसे ज़रूर याद करें, इसे मैंने हाईलाइट भी किया है। तो सबसे कम उम्र के अंतरिक्ष यात्री में किसका नाम आता है? गेरेमान तितोव का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सबसे कम उम्र की बात आई है तो सबसे अधिक उम्र के अंतरिक्ष यात्री की बात कर लेते हैं। सबसे अधिक उम्र के अंतरिक्ष यात्री थे कॉर्ल जी हैनिजे। कौन? कॉर्ल जी हैनिजे। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अमेरिकी महिला सैली राइड, ये पहली अमेरिकी महिला थी सैली राइड जिन जो अंतरिक्ष में गई थी। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम टीचर, आपको इनका नाम रखना है। यहाँ पे तीन फैक्ट हैं, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अमेरिकी महिला, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम टीचर और अंतरिक्ष में विचरण करने वाली पहली महिला। आपको कंफ्यूज नहीं होना है। सैली राइड वो सबसे पहले गई थी। उसके बाद अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम टीचर कौन सी? सेरिन क्रिस्टा मेकोलिफ, ये अमेरिका। कौन? सेरिन क्रिस्टा मेकोलिफ, ये अमेरिका से थी। अंतरिक्ष में विचरण यानी घूमने वाली पहली महिला स्वेतलाना सेवित्स्काया। कौन? स्वेतलाना सेवित्स्काया, ये पहली ऐसी महिला थी जिन्होंने अंतरिक्ष में विचरण किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे अधिक दिनों तक अंतरिक्ष में रहने वाला यात्री यानी व्यक्ति की बात की जा रही है, वलेरा पोल्याको। कौन? वलेरा पोल्याको, ये सबसे अधिक दिनों तक अंतरिक्ष में रहने वाले यात्री थे। दो बार अंतरिक्ष में जाने वाला पहला यात्री, आपको नाम याद रखना है, कर्नल व्लादिमीर कोमारोव। कौन? कर्नल व्लादिमीर कोमारोव, ये दो बार अंतरिक्ष में जाने वाले पहले यात्री थे। अंतरिक्ष यान से बाहर निकलने वाला पहला व्यक्ति, यानी जिस जिस यान से लोग जाते हैं अंतरिक्ष में, उस यान से पहली बार बाहर निकलने वाला व्यक्ति एलेक्सी लियोनो। कौन? एलेक्सी लियोनो, ये पहले व्यक्ति थे जो अंतरिक्ष यान से बाहर निकले थे। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like करना, साथ ही हमारे चैनल AD Star classes को Subscribe करना और साथ ही आप अपने एजुकेशनल ग्रुप में इसे शेयर भी करना। आप अपने कमेंट को भी नीचे फीडबैक के एज अ फीडबैक दे सकते हैं, तो आप नीचे कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चलिए आगे बात करते हैं। ये था अंतरिक्ष यानी स्पेस से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें जिसे मैंने आपको बताया। अब बात करते हैं भारत में प्रथम की। वो भारत में प्रथम अंतरिक्ष से जुड़ी हुई जानकारी यानी स्पेस से जुड़ी हुई जितनी भी इंफॉर्मेशन थी सबसे प्रथम की वो मैंने आपको बताया। अब बात करते हैं और एक्सेप्ट स्पेस यानी ऑल ओवर वर्ल्ड की। सबसे पहले संविधान निर्माण करने वाला देश अमेरिका ऐसा पहला देश था जिसने सबसे पहले अपने लिए संविधान बनाया था। कौन? अमेरिका इकलौता ऐसा देश था, यानी सबसे पहला इकलौता ऐसा देश जिसने सर्वप्रथम संविधान का निर्माण किया था। चाँद पर मानव भेजने वाला प्रथम देश मैंने आपको बताया था अमेरिका ने सबसे पहले लॉन्च किया था और नील आर्मस्ट्रांग ये चंद्रमा पर सबसे पहले गए थे। चाँद पर मानव भेजने वाला सबसे प्रथम देश अमेरिका था। एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला, आप पुरुष के बारे में तो जानते होंगे एडमंड हिलेरी और शेरपा तेंजिंग, लेकिन उससे पहले एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। जुंको तेबई ये जापान से थी। कौन? जुंको तेबई ये जापान से थी और ये एवरेस्ट पर सबसे पह-, पहले इन्होंने फतेह हासिल की थी, यानी एवरेस्ट की जो शिखर है उस पर सबसे पहले चढ़ने वाली महिला जुंको तेबई, जापान से इनका नाम आता है। एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति, इनका नाम तो आप जानते होंगे, सर एडमंड हिलेरी, ये न्यूजीलैंड के थे और शेरपा तेंजिंग ये इंडिया, ये इंडिया के भी थे और मूल रूप से इंडिया के थे, लेकिन ये नेपाल में रहते थे, आपको इतना रखना है। इन्हें नेपाली भी कहा जाता है, लेकिन ये भारत के थे। सर एडमंड हिलेरी और शेरपा तेंजिंग ये दोनों साथ में गए थे और ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। आगे बात करते हैं विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय, यानी आप विश्वविद्यालय के बारे में बहुत सुनते होंगे, विश्व में बहुत सारे वर्तमान टाइम में बहुत सारे विश्व में विश्व में विश्वविद्यालय हैं, लेकिन आपको प्रथम विश्वविद्यालय के बारे में याद रखना है। तक्षशिला, आप इसके बारे में जानते होंगे, तक्षशिला जहाँ पे चाणक्य चंद्रगुप्त को शिक्षा दीक्षा जहाँ पे उन्होंने प्रदान की थी। तक्षशिला ये वर्तमान समय में पाकिस्तान में पड़ता है। 800 बीसी में इसका निर्माण हुआ था तक्षशिला विश्वविद्यालय का, और ये विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था। किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, यानी पूरे दे सॉरी पूरे विश्व में किसी भी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो विश्व में किसी भी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री यश भंडार नायके थी और ये श्रीलंका की थी। कौन? यश भंडार नायके। किसी भी देश की यानी विश्व के किसी भी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री की बात आई है तो राष्ट्रपति को भी याद रखना है, इसलिए मैंने यहीं पे मेंशन कर दिया है कि विश्व में किसी भी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? मारिया स्टेला। कौन? मारिया स्टेला, आपको नाम रखना है। ये अर्जेंटीना की थी और ये विश्व में किसी भी देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति नियुक्त हुई थी, मारिया स्टेला। किसी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, विश्व में किसी भी मुस्लिम देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो थी और ये पाकिस्तान की सर्वप्रथम महिला प्रधानमंत्री भी थी।
सर्वप्रथम महिला प्रधानमंत्री। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा यहीं पे और आप एडिशनल इन्फॉर्मेशन जान लीजिए। इसके अलावा मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दूंगा जिसमें कि विश्व के लगभग जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं, चाहे वो विकसित देश हो या विकासशील देश हो, एशियन कंट्री हो या यूरोपियन कंट्री हो, अफ्रीकन कंट्री हो, उनके खोज के बारे में मैं आपको पूरा डिटेल से उस वीडियो में बताऊंगा। तो आप उस वीडियो का इंतजार कीजिए। उससे पहले यहाँ पे मैं आपको दो चार जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं उनके बारे में आपसे मैंने मेंशन कर दिया है। सबसे पहले इंडिया की खोज, आपको पता है वास्को डी गामा 1498 में ये इंडिया आया था और इसने इंडिया की खोज की थी। अमेरिका की खोज कोलंबस ने की थी। कोलंबस निकला तो था भारत की खोज करने के लिए, लेकिन ये पहुंच गया गलती से अमेरिका और इसने अमेरिका की खोज कर दी। रोबोट को प्रथम नागरिकता प्रदान किसने किया, यानी रोबोट को प्रथम नागरिकता प्रदान करने वाला देश सऊदी अरब, एक ऐसा देश जिसने रोबोट, आप उसका नाम याद रखिए, एक रोबोट है जिसका नाम है सोफिया। क्या नाम है? सोफिया एक रोबोट है जिसको नागरिकता देने वाला प्रथम देश सऊदी अरब बना है। कौन? सऊदी अरब। नाम याद रखना है, सोफिया है रोबोट का नाम। ऐच्छिक मृत्यु का अधिकार, नीदरलैंड ने ऐच्छिक मृत्यु का अधिकार प्रदान करने वाला विश्व का प्रथम देश बना है नीदरलैंड। सर्वाधिक पशु किस देश में है? भारत में सर्वाधिक पशु हैं। आगे बढ़ते हैं। उत्तरी ध्रुव पर फतेह करने वाला प्रथम व्यक्ति, यानी उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? रॉबर्ट पियरी, ये अमेरिका के थे और ये उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। आगे बढ़ते हैं। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला कौन थी? कैरोलिना मिकलसन। कैरोलिना मिकलसन ये उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला थी। आगे बढ़ते हैं। अब उत्तरी ध्रुव की बात आई है तो यहीं पर हम दक्षिणी ध्रुव की बात कर लेते हैं। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? एमुंडसेन, ये नॉर्वे के थे। क्या नाम है? एमुंडसेन, ये नॉर्वे के थे और ये दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। उत्तरी ध्रुव के कौन थे? रॉबर्ट पेरी, और वो अमेरिका के थे और ये नॉर्वे के हैं। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला, पुरुष की बात आई है तो महिला की बात कर लेते हैं। फ्रैन फिप, क्या नाम है? फ्रैन फिप, ये कनाडा की हैं और ये उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली महिला थी, ये कनाडा की हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं। सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति, यानी उस प्रथम व्यक्ति का नाम जिसने सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी, क्या नाम है उसका? उसका नाम है रिचर्ड वास। क्या नाम है? रिचर्ड वास, आपको नाम याद रखना है। ठीक है, ये सर्वाधिक उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति थे। सर्वाधिक जनसंख्या, यानी विश्व में ऐसा कौन सा देश जिसकी जनसंख्या सबसे सर्वाधिक है, आपको नाम तो पता होगा, चाइना। आगे बात करते हैं। सिविल सेवा की शुरुआत करने वाला विश्व का प्रथम देश, सिविल सेवा प्रतियोगिता की शुरुआत करने वाला चीन विश्व का सबसे पहला देश था। इसके अलावा कागज़ की मुद्रा को चलाने वाला, यानी जो आजकल जो कागज़ की मुद्रा होती है उनको सबसे पहले जारी चाइना ने ही किया था। किसने? चाइना ने ही सबसे पहले उसे भी जारी किया था। आगे बात करते हैं वायुयान, यानी जिस एरोप्लेन से हम चलते हैं उसकी बात हो रही है यहाँ पे। वायुयान से पहली उड़ान, वायुयान से पहली उड़ान करने वाले व्यक्ति राइट्स ब्रदर यानी राइट्स बंधु, इन्होंने सबसे पहले वायुयान से यात्रा की थी। शिक्षा अनिवार्य करने वाला पहला देश, विश्व का ऐसा कौन सा देश जिसने सर्वप्रथम शिक्षा को अनिवार्य किया था? तो प्रसा ये कंट्री है, इस ये इसने सबसे पहले शिक्षा को अनिवार्य किया था। दुनिया का पहला धर्म यानी विश्व का पहला धर्म कौन सा है? सनातन धर्म, ये विश्व का पहला धर्म है। आगे बढ़ते हैं, पुस्तक प्रकाशित प्रथम देश, यानी आपको इसके बारे में थोड़ा और बताता हूँ। पुस्तक मतलब जो पुस्तक मुद्रित होती है उसकी बात हो रही है, तो पुस्तक मुद्रित या प्रकाशित को करने वाला प्रथम देश भी चाइना था। आपको मैंने इससे पहले बताया कागजी मुद्रा को जारी करने वाला प्रथम देश चाइना था, सिविल सेवा प्रतियोगिता को शुरू करने वाला प्रथम देश चाइना था, और यहाँ पे पुस्तक मुद्रित यानी प्रकाशित करने वाला पहला देश चाइना है। ठीक है, आगे बात करते हैं अमेरिकी प्रथम राष्ट्रपति, यानी अमेरिका के संयुक्त राष्ट्र अमेरिका जिसे हम यूएसए कहते हैं यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, इसके प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? George Washington. America की बात आई है तो यहीं चाइना की बात कर लेते हैं। चीन के प्रथम राष्ट्रपति थे सन यात सेन, इनका पूरा नाम था डॉक्टर सन यात सेन। आगे बढ़ते हैं, इंग्लैंड की प्रथम प्रधानमंत्री रॉबर्ट वालपोल, क्या नाम था? रॉबर्ट वालपोल, ये इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री थे। इंग्लैंड की प्रथम महिला प्रधानमंत्री मार्गरेट थैचर, ये थे रॉबर्ट वालपोल और ये हैं मार्गरेट थैचर। यूएन यूएन यानी संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला सभापति कौन थी? विजया लक्ष्मी पंडित। कौन? विजया लक्ष्मी पंडित, ये भारत की थी और ये संयुक्त महासभा की प्रथम महिला सभापति थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं नोबेल पुरस्कार के बारे में। थोड़ा सा मैं यहाँ आपको नोबेल पुरस्कार के बारे में, यहाँ से थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक है, आ, यहाँ पे आप लिख लीजिए नोबेल पुरस्कार यानी अवार्ड, ठीक है, नोबेल अवार्ड। सबसे पहले नोबेल अवार्ड में हम शांति के क्षेत्र में नोबेल नोबेल को प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति की बात करते हैं। तो शांति में प्रथम यानी शांति के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्तियों में ज्या, इनका पूरा नाम था ज्या, क्या नाम था? ज्या हेनरी, ज्या हेनरी दुनांत और फ्रेडरिक पाशी, ये शांति में प्रथम पुरस्कार पाने वाले सम्मानित व्यक्ति थे। आगे बात करते हैं साहित्य में प्रथम यानी साहित्य के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्तियों में प्रुंदोशली का नाम आता है। किसका? प्रुंदोशली। आगे बात करते हैं भौतिकी यानी भौतिक विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति थे डब्ल्यू के रोएंटजन। कौन? डब्ल्यू के रोएंटजन। रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति थे जे एच वेंट हॉफ। आगे बात करते हैं अर्थशास्त्र में यानी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति में रेगर रेगनर फ्रिश एवं जॉन टिनबर्गन का नाम आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चिकित्सा में प्रथम की बात करते हैं यानी चिकित्सा के क्षेत्र में या चिकित्सा विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति में ए वाई वान बेहरिंग का नाम आ जाता है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like कीजिए, हमारे चैनल AD Star classes को Subscribe कीजिए और साथ ही आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। ऐसे इंपॉर्टेंट फैन, इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इवनिंग सेशन में मिलता रहेगा और हमारे AD Star classes के प्लेलिस्ट में आपको बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ें अवेलेबल कराई भी जा चुकी हैं, तो आप एक बार वहां विजिट कीजिए और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आप उसे स्टडी कीजिए। साथ ही दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक telegram का लिंक दिया हुआ है, आप उस telegram की लिंक पे जाके इस वीडियो का pdf भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आप telegram के लिंक पे जाइए, ग्रुप में जुड़िए और वहाँ पे आपको सारी वीडियो का pdf एक साथ भी अवेलेबल करा जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। एक चीज़ और है, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो नीचे फीडबैक में अपना और जो भी आपका फीडबैक हो, जो भी आपका सजेशन हो, आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे कि हमें अगर इसमें कोई एरर दिख रहा है, आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पे कोई मिस्टेक हो रही है, तो हम उसको इम्प्रूव करने में सहायक होंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद।